हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके डाउट क्लियर करने वाला हूं कि अगर आपको Civil Engineering का कोर्स करना है तो इसके लिए आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना होगा। इस वीडियो में मैं आपके तीन डाउट क्लियर करने वाला हूं, जिनमें से पहला डाउट यह है कि Civil Engineering कोर्स कितने वर्ष का होता है। दूसरा डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि Civil Engineering कोर्स को आखिर कैसे किया जाता है। और तीसरा डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि Civil Engineering कोर्स करने के बाद उसके बाद हम आखिर क्या कर सकते हैं। अगर आपके जय तीन डाउट्स हैं तब आप बिल्कुल ही सही जगह पर आए हो। अगर आपको Civil Engineering का कोर्स करना है लेकिन इसके बारे में आपको डाउट है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, वहाँ पर आपको तरह-तरह के प्रकार के डाउट्स के रिगार्डिंग वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला डाउट्स जो स्टूडेंट का होता है कि what is the course duration of Civil Engineering, यानी Civil Engineering का कोर्स कितने वर्ष का होता है। आपको मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप ट्वेल्थ की क्लास पास कर चुके हो, इसके बाद आपको बीटेक में Civil Engineering का जो कोर्स है वो आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगा। फिर आपको यह कोर्स चार वर्ष का करना होगा, यानी इस कोर्स की जो ड्यूरेशन है वो फोर ईयर है। लेकिन अगर आप दसवीं के बाद इस कोर्स को करना चाहते हो दोस्तों, तब आपको डिप्लोमा करना होगा Civil Engineering में। जो डिप्लोमा होता है वह तीन वर्ष का होता है। डिप्लोमा कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आप फिर बीटेक में लेटरल एंट्री ले सकते हो, यानी जो बीटेक का कोर्स है वो आपको तीन वर्ष का होगा। अगला दोस्तों स्टूडेंट्स का डाउट यह होता है कि how to do Civil Engineering course, यानी Civil Engineering कोर्स को आखिर कैसे किया जाना चाहिए। तो जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूं कि आपको ट्वेल्थ की क्लास पास करनी होगी। जो ट्वेल्थ की क्लास है उसमें दोस्तों आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे, यानी आपको नॉन मेडिकल इलेवेंथ और ट्वेल्थ की क्लास में लेनी होगी। नॉन मेडिकल कंप्लीट करने के बाद आप बीटेक में Civil Engineering के लिए एलिजिबल हो जाओगे। तो जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आप दसवीं के बाद भी इस कोर्स को आप कर सकते हो। इसके लिए आपको डिप्लोमा करना होगा। डिप्लोमा को कंप्लीट करने के बाद आपको बीटेक में लेटरल एंट्री के ज़रिए आपको इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाओगे। अगला दोस्तों स्टूडेंट्स का डाउट यह होता है कि what to do after Civil Engineering, यानी Civil Engineering का कोर्स कंप्लीट करने के बाद आखिर उनको क्या करना चाहिए। इसके लिए दोस्तों दो रास्ते हैं। पहला रास्ता है जॉब और दूसरा रास्ता है स्टडी। अगर आप Civil Engineering का कोर्स कर लेते हो इसके बाद आपको जॉब मिल सकती है, लेकिन अगर आपका जय मन है कि मुझे आगे पढ़ना है तब आप एमटेक कर सकते हो Civil Engineering में। यानी जो Civil Engineering का कोर्स है उसको आप कंप्लीट करने के बाद आप एमटेक कर सकते हो Civil Engineering में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपके Civil Engineering के ऊपर कुछ डाउट्स आपके क्लियर किए हैं। अगर आपको इस कोर्स के रिगार्डिंग आपको कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।